Namaste friends, मैं Dr. Renuka और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि गर्मियों के मौसम में हम ऐसे कौन से ड्रिंक लें जो हमारी बॉडी को डिटॉक्स भी करवाएँ और साथ में पेट को ठंडक भी पहुंचाएँ, मेटाबॉलिज्म भी अच्छा करें और बॉडी को रिफ्रेश फील करवाएँ। गर्मी के मौसम में लोगों को ज़्यादातर पित्त की समस्या हो जाती है, तो ये ड्रिंक यदि अल्कलाइन हो तो और भी अच्छा। दोस्तों, मैंने मेरे लेटेस्ट वीडियो में अल्कलाइन ब्लड और एसिडिक ब्लड के कंसेप्ट को क्लियर करने की कोशिश की है, तो आप चाहें तो वहां जाकर देख सकते हैं, मैं लिंक शेयर कर दूंगी। तो अब ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। मैं यहाँ जल्दी से ब्रीफ कर देती हूँ कि यह वाला वीडियो पिछले वाले वीडियो का सेकंड पार्ट ही है, जिसमें हमने ये डिस्कस किया था कि किसी भी डिटॉक्स ड्रिंक को लेने के पहले पांच बेसिक पॉइंट पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वो पॉइंट्स ये रहे। दोस्तों, जब हमारा घर गंदा हो जाता है या हमारे कपड़े गंदे हो जाते हैं तो हम क्या करते हैं, उसे हम पानी से क्लीन करते हैं। बस ऐसा ही कुछ हमें हमारी बॉडी के साथ करना है। मीन्स हमको हर डिटॉक्स ड्रिंक का बेसिक कंपोनेंट पानी ही लेना है। दोस्तों, अब मैं जो पहला डिटॉक्स बताने वाली हूँ वो सौंफ से बनाया जाता है। नॉर्मली तो मैं गर्मी के मौसम में मसालों के डिटॉक्स रिकमेंड नहीं करती हूँ क्योंकि इनकी तासीर गर्म होती है, लेकिन सौंफ एक ऐसा स्पाइस है जिसकी तासीर ठंडी होती है और इसके साथ साथ इसमें बहुत सारा भरपूर मात्रा में फाइबर होता है और इसमें बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जैसे कि कैल्शियम, आयरन, पोटेशियम और सोडियम, और ऐसे ही इसमें बहुत सारा विटामिन भी होता है जैसे कि विटामिन ए होता है और विटामिन सी होता है। अब आगे हम यहाँ पे इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी के बारे में चर्चा करेंगे। सौंफ का डाइजेशन में बहुत अच्छा रोल होता है। इसमें एंटी स्पाज्मोडिक प्रॉपर्टी होती है जिससे पेट की ऐंठन की बीमारी दूर होती है और इसलिए ये इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम में भी अच्छा काम करता है। इसमें कार्मिनेटिव प्रॉपर्टी होती है जिससे पेट को फूलने से या गैस बनने से यह रोकती है। नंबर तीन, इसमें बहुत सारा फाइबर होता है जो कॉन्स्टिपेशन की कंडीशन में बहुत हेल्पफुल है और ये बॉडी में एक्स्ट्रा फैट बनने से भी रोकता है और weight loss में ऐसे ये हेल्प करता है। और इसमें एक और चीज़ होती है कि फाइबर के कारण इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है जो कोलेस्ट्रॉल को खून में, ब्लड में घुलने से यह रोकती है।
नंबर चार की यदि मैं बात करूँ तो इसमें विटामिन ए होता है, जो आँखों की रोशनी के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी है। नंबर पाँच, इसमें विटामिन ई होता है, जो हमारे ब्रेन सेल को डैमेज होने से बचाता है और इसमें anti microbial, anti inflammatory, anti allergic property होती है, जिससे कि हमारा ब्लड जो होता है प्यूरिफाई होता है और स्किन ग्लो करने लगती है। लास्ट में इसकी एक प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा लाभकारी है कि इसमें पोटेशियम और नाइट्रेट भी होता है, जो बॉडी में ब्लड के प्रेशर को कम करता है। अब मैं यदि इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करूं तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स वैसे तो बहुत कम हैं, लेकिन फिर भी कुछ स्टडीज़ में देखा गया है कि प्रेग्नेंट फीमेल को सौंफ नहीं लेना चाहिए, वो उनको नुकसान कर सकती है। और नंबर टू, किसी किसी लोगों को सौंफ से एलर्जी होती है और उनको रैशेस हो जाते हैं, उनको भी saunf ka pani नहीं लेना चाहिए। अब हम समझते हैं कि हमको ये डिटॉक्स बनाना कैसे है। सबसे पहले आपको वन टीस्पून सौंफ लेना है, उसको दो ग्लास पानी में डुबो कर रख देना है। फिर तीन से चार घंटे बाद इस पानी को छानकर पी लेना है। That's it. और यदि आप भूल गए हैं पानी में डुबोना तो आप वन टीस्पून सौंफ को दो गिलास पानी में उबाल कर ठंडा कर कर छान कर भी पी सकते हैं। वैसे तो इस saunf ke pani को आप दिन भर में कभी भी ले सकते हैं, लेकिन खाना खाने के एक घंटे बाद यदि ये saunf ka pani लेते हैं दिन में दो बार तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं दोस्तों। अब हम नंबर टू डिटॉक्स की बात करने वाले हैं जो ककड़ी से बनता है। इसमें सबसे पहले आपको जार में एक कप पानी लेना है, एक मीडियम साइज छिलके सहित कुकुम्बर लेना है। यदि ककड़ी नहीं है तो कुकरबिटेसी फैमिली की आप दूसरी सब्जी जैसे लौकी भी ले सकते हैं। और इसमें आठ से दस मिंट लीव या पुदीना की पत्तियां डालना है। उसे ग्राइंड करके आपको छन्नी से छान लेना है। ये आपका ड्रिंक तैयार हो गया। इसमें आपको एक चुटकी रॉक सॉल्ट या काला सेंधा या सेंधा नमक डालना है और इसमें आपको नंबर टू जीरा पाउडर डालना है। अब हम इन चारों इंग्रेडिएंट की वन बाय वन इनके न्यूट्रिटिव वैल्यू और इनकी मेडिसिनल वैल्यू की बात करेंगे कि ये हमारी बॉडी में कहाँ कहाँ हेल्पफुल हो सकता है। सबसे पहले हम ककड़ी की बात करें तो ककड़ी में 96% वाटर ही होता है और उसके साथ में उसमें vitamin C, vitamin K, potassium, magnesium, zinc, phosphorus और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। अब हम यदि ककड़ी की मेडिसिनल प्रॉपर्टी की बात करें तो इसमें कैलोरीज बहुत कम मात्रा में होती हैं, पर इसकी न्यूट्रिटिव वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा होती हैं, इसलिए ये weight loss में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है दोस्तों।
ककड़ी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो हमारे शरीर में हार्मफुल फ्री रेडिकल्स के इकट्ठा होने को रोकते हैं, जिससे हमारे शरीर में क्रोनिक बीमारी की रिस्क कम हो जाती है। इसमें बहुत सारा फाइबर होता है जिसके कारण हमें कॉन्स्टिपेशन नहीं होता है और डाइजेशन भी स्ट्रॉन्ग होता है। ककड़ी में बहुत सारा पानी होता है, इसलिए ये हमारे शरीर में पानी की कमी को भी पूरा करता है। ककड़ी में सॉल्युबल फाइबर पेक्टिन होता है जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल में रखता है। अब हम यहाँ पर जीरे की मेडिसिनल प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे। जीरा जो होता है हमारे हाइड्रेशन के लेवल को बहुत अच्छे से मेंटेन रखता है, जिससे पेशेंट को समर में बहुत फ्रेश फील होता है। और जीरे में पोटेशियम की मात्रा बहुत अच्छी होती है, इसलिए वह हमारे हाई बीपी को कंट्रोल करने में भी हेल्प करता है। जीरे में फोलेट्स होते हैं जो हेल्प करते हैं आरबीसी के सिंथेसिस में, जिससे कि एनीमिया की रिस्क कम हो जाती है। और ये लिवर को डिटॉक्सिफाई करने में भी हेल्प करता है, क्योंकि ये बाइल के प्रोडक्शन को, बाइल जूस के प्रोडक्शन को बढ़ा देता है। अब हम बात करेंगे कि जीरे के कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। उसमें नंबर वन ये है कि जीरे की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसे कम मात्रा में यूज़ करना चाहिए। नंबर टू, यह ब्लड शुगर के लेवल को एकदम से कम कर देता है, इसलिए इसका भी ध्यान रखना चाहिए। इसलिए हमेशा इसको बहुत ही मिनिमम या मॉडरेट क्वांटिटी में ही लेना चाहिए। अब हम यहाँ पर मिंट या पुदीने की मेडिसिनल प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे। मिंट में विटामिन ए बहुत अच्छी मात्रा में होता है, इसलिए ये आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है। नंबर टू, ये स्किन के इन्फेक्शन से भी हमको बचाता है। और नंबर तीन, इसकी तासीर ठंडी होती है, इसलिए गर्मी के दिनों में बहुत अच्छा काम करता है। और नंबर चार, इससे डाइजेशन अच्छा होता है, इसलिए पेशेंट को इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम में भी ये अच्छा काम करता है। और कुछ स्टडीज़ में देखा गया है कि यह ब्रेन फंक्शन पर भी बहुत अच्छा काम करता है, इसलिए यह ड्रिंक बड़ों के साथ साथ बच्चों के लिए भी बहुत हेल्पफुल है, क्योंकि वह उनकी आईसाइट को मजबूत बनाएगा और साथ साथ उनके ब्रेन फंक्शन को भी हेल्दी बनाएगा।
यहाँ पर अब मैं कुछ पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करूँगी जो किसी भी डिटॉक्स को लेने के पहले जानना ज़रूरी है। नंबर वन, कोई भी डिटॉक्स आपको फ्रेश ही लेना है, बनाकर नहीं रखना है पहले से। नंबर टू, कोई भी डिटॉक्स को हमेशा कांच के गिलास में लेना चाहिए क्योंकि हर कंटेंट का मेटल के साथ साथ अलग-अलग रिएक्शन होता है। नंबर तीन, कोशिश कीजिए डिटॉक्स को आप खाली पेट लें और डिटॉक्स लेने के एक घंटे बाद खाने का कुछ ले सकते हैं।
किसी डिटॉक्स ड्रिंक में यदि मैंने नमक बताया है तो सेंधा नमक इस्तेमाल करना है और ध्यान रहे काला सेंधा नमक या ब्लैक सॉल्ट जो होता है वह हाई बीपी वालों के लिए अच्छा नहीं होता है। गर्मी के मौसम में डिटॉक्स को नॉर्मल वाटर में या मटके के पानी में बना सकते हैं और यदि आपको डिटॉक्स लेना है तो एक बार में एक से दो ग्लास पिया जा सकता है। किसी भी डिटॉक्स ड्रिंक में लेमन को आखिरी में डालना है, लेमन जूस को, और लास्ट जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको किसी भी डिटॉक्स को हफ्तों तक या महीनों तक लगातार यूज़ नहीं करना है। आप कोशिश कीजिए आपकी डेली लाइफ में तीन से चार डिटॉक्स ड्रिंक रखें, जिससे कि आपको हर कंटेंट की मेडिसिनल प्रॉपर्टी का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। अब यदि मैं यहाँ पर तीनों डिटॉक्स के बेनिफिट्स को समराइज़ कर कर बताने की कोशिश करूँ तो यह weight loss में बहुत अच्छा काम करते हैं, स्किन को हेल्दी बनाते हैं, इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, इसलिए ये इम्यूनिटी बूस्टर्स की तरह काम करते हैं। हमारा जो मिंट है, हमारा जो पुदीना है, वो उसमें विटामिन ए बहुत अच्छा होता है तो वो आँखों के लिए अच्छा होता है। सौंफ डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो देखा जाए तो इनडायरेक्टली तीनों ही ड्रिंक बॉडी के हर हिस्से पे काम करते हैं। दोस्तों, बॉडी एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है। हम कुछ भी हेल्दी चीज़ खाते हैं या कुछ भी हेल्दी करते हैं तो उसका असर बॉडी के, हमारे शरीर के हर पार्ट्स पे पड़ता है। दोस्तों, ये वही ड्रिंक हैं जो हमारी दादी नानी बरसों से बताती आ रही हैं और हमें पता भी सब होता है, लेकिन हम इनको टाइमली और सही कॉम्बिनेशन में नहीं लेते हैं, इसलिए ये अपना हंड्रेड परसेंट रिजल्ट नहीं देती हैं। जिनको जिस तरह का डिटॉक्स ड्रिंक सूट करता है वह अपनी लाइफ में इन डिटॉक्स को ऐड करके अपनी हेल्दी लाइफ की जर्नी को शुरू कर सकता है। यदि आपको मेरा यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो और आपकी बॉडी को डिटॉक्स करने के कंसेप्ट को समझने में आपको हेल्प मिली हो तो please like, share and subscribe my video, my channel. Thank you.